omshanti. हम पहुँचे हैं अब 27 नवंबर के ईश्वरी वरदान में। मन्सा और वाचा, ये दो ऐसी शक्तियाँ हैं जिनको हम यूज़ कर सकते हैं अपनी लाइफ को, अपनी ज़िंदगी को बनाने में और बिगाड़ने में भी। तो परमात्मा कहते हैं आज कि मन्सा और वाचा की शक्ति को यथार्थ और समर्थ रूप से कार्य में लगाने वाले तीव्र पुरुषार्थी भव। पुरुषार्थ किस चीज़ का करना है? अपने आप को पवित्र बनाने में, क्योंकि कलयुग का अंत आगे दिख रहा है और सतयुग आदि आने वाली है। तीव्र पुरुषार्थी अर्थात फर्स्ट डिवीजन में आने वाले बच्चे संकल्प शक्ति और वाणी की शक्ति को यथार्थ और समर्थ रीति से कार्य में लगाते हैं, दोनों चीज़ को यूज़ करते हैं। आज कलयुग में क्या है, संकल्प में कुछ और चल रहा है और वाणी में कुछ और चल रहा है। यह है कलयुगी रीति, जिसमें कि हम अंदर से कुछ हैं, बाहर से कुछ हैं। तो परमात्मा कहते हैं वे इसमें लूज नहीं होते। उन्हें ये स्लोगन सदा याद रहता कि कम बोलो, धीरे बोलो और मधुर बोलो। कम बोलो, धीरे बोलो और मधुर बोलो। उनका हर बोल योगयुक्त, युक्तियुक्त होता है। मतलब कि वो सोच समझ के, जैसे कहते हैं ना दुनिया में कि हम सोच समझ के बोला जाए तो बेटर रहता है, आपने सोच सोच समझ के बोलना चाहिए था। तो उनका हर बोल योगयुक्त, युक्तियुक्त होता है कि मैं परमात्मा से जुड़ करके, परमात्मा ने मुझे इस धरती पर ड्रामा में भेजा है खेलने के लिए पार्ट, तो मुझे उनसे कनेक्ट होकर के उनके द्वारा गाइडेंस लेकर के मुझे बातचीत करनी है, सोचना है और बोलना है। योगयुक्त होकर के युक्तियुक्त होता उनका हर बोल। वो सोच समझ के कहते हैं, आगे पीछे देख करके देख करते हैं कि ये कहने से मेरा क्या बन सकता है और क्या बिगड़ सकता है। वे अवश्य, वे आवश्यक बोल ही बोलते, व्यर्थ बोल, विस्तार के बोल बोलकर अपनी एनर्जी समाप्त नहीं करते। बहुत इंपॉर्टेंट है ये पॉइंट, बहुत ही ज़्यादा। अगर इतना भी हम कर लें पूरे दिन में तो हमारी बहुत ऊर्जा, स्पिरिचुअल एनर्जी बचेगी और हमारा meditation पावरफुल होगा। वे आवश्यक बोल ही बोलते, सोचते हैं, उनके संकल्प कुछ चलता है तो सीधा मुख से निकल नहीं जाता है। वो फुल स्टॉप लगाने की ताकत वो बनाते हैं, वो अपने आप को फुल स्टॉप कहते हैं अंदर ही अंदर, चुप, ये बोलने की जरूरत नहीं है। वे आवश्यक बोल ही बोलते, जो बोलने की जरूरत है, ज़्यादा एक्सप्लेनेशन देने की जरूरत नहीं होती उनको। व्यर्थ बोल, जो कि हम बोल देते हैं कभी, आए बोल दिए मैंने, क्या मेरा मतलब नहीं था, अरे मेरा वो, मेरी वो इच्छा नहीं थी बोलने की, लेकिन बोल दिया। विस्तार की बोल बोलकर अपनी एनर्जी समाप्त नहीं करते। विस्तार के बोल में क्या होता है, बहुत ज़्यादा एक्सप्लेनेशन देना किसी को, बहुत समझाना, ये ज़्यादातर होता है relationships में, बहुत ज़्यादा होता है, या आप बिजनेसमैन होते हैं, आप बहुत ज़्यादा किसी को बहुत एक्सप्लेनेशन देते हो, ओवर सेलिंग जिसको कहते हैं हम दुनिया में, ओवर सेल कर देते हो प्रोडक्ट को, नहीं होता है वो। या आप अपने आप को बहुत ज़्यादा इम्प्रेस करने के लिए किसी को आप प्रूव करते हो कि मैं कितना अच्छा हूँ या मैं कितनी अच्छी हूँ, ये भी विस्तार कि बोल बोलकर अपनी एनर्जी समाप्त नहीं करते, या अपने आप को प्रूव करना कि मैं राइट था या रॉन्ग था, उसमें भी बहुत ज़्यादा एक्सप्लेनेशन देना। वे सदा एकांत प्रिय रहते हैं, एक के अंत में रहते हैं।
कि परमात्मा से जुड़ा रहा हूँ मैं आत्मा, तो ऑटोमेटिकली मेरे बोल, मेरे शब्द जो भी होंगे, मेरी सोच होगी, वो क्लियर और क्लीन होगी, ऑटोमेटिकली मेरे कर्म भी उसके हिसाब से अच्छे हो जाएंगे। तो फाइनल में लास्ट में क्या आता है, एक चीज़, कम बोलो, सोच के बोलो, मधुर बोलो, मीठा बोलो, है ना, और साथ ही साथ धीरे बोलो। और साथ ही साथ परमात्मा कहते हैं कि इसके साथ में योग युक्त होकर के और युक्ति युक्त होकर के बोलो। तो ये सारी चीज़ें हमें प्रैक्टिस करनी ज़रूरी है। आज ही अगर आप प्रैक्टिस करते हैं तो आप अटेंशन रखेंगे अपने थॉट्स पर और अपने वर्ड्स के ऊपर। omshanti इसके साथ।